हेलो स्टूडेंट, इस क्लास में आप लोग का स्वागत है। आज क्लास में लोग समझे class 11th का linear inequality, रैखिक असमिका, एक्सरसाइज तेरह पॉइंट फोर, तेरह पॉइंट वन, तेरह पॉइंट टू, तेरह पॉइंट थ्री हम लोग कंप्लीट कर चुके। अब करा तेरह पॉइंट फोर, तेरह पॉइंट फोर में क्या करा ध्यान दो, करा निम्नलिखित असमिका निकाय को आलेखीय विधि से हल कीजिए। इसको आलेख विधि से कहा जा रहा हल करने के लिए। तो एक्सरसाइज हम लोग तेरह पॉइंट थ्री में भी यही क्वेश्चन था, आलेख विधि से हल करना था। अब देखो करा ना इसको किस विधि से, अब यहाँ पे उसमें था कि एक ही एक ही linear inequality था, ये एक ही linear inequality इक्वेशन था। अब कितना आ गया, एक और दो आ गया। अब दो आ गया तब कैसे इसका ग्राफ मेथड से हल करते, तो देखो जब दो आ गया समीकरण तो पहले हम लोग लिखते हैं संगत समीकरण। संगत समीकरण क्या लिखेंगे, x प्लस वन, इसका संगत समीकरण क्या हो जाएगा, y बराबर फोर लिख दिए। अभी एक्सरसाइज उन्नीस पॉइंट बारह में केवल यह था, या, या ये देता था तो ये देता था तो ये नहीं, अब ये देता था तो ये नहीं, लेकिन अब दोनों दे दिया तब कैसे ग्राफ में से हल करते। देखो अब इसके लिए क्या ना यहाँ पे संगत समीकरण लिख दिए, तो यहाँ पे क्या ना ग्राफ बना लो, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, एक्स डैश और वाई डैश बना लिए। अब देखो ये one two three four, one two three four, minus one minus two minus three, minus one minus two minus three, ये आपका जीरो है। तो x बराबर वन, x बराबर वन यहाँ है, तो इसका ग्राफ किसके समांतर होगा, तो बाई अक्ष के समांतर। अब यहाँ बराबर का चिन्ह है तो गाढ़ा लाइन से खिंचाएगा, गाढ़ा लाइन से खिंचा जाएगा, तो ये समीकरण बन गया x बराबर वन का। बाई बराबर चार, तो बाई बराबर चार, इसको आगे और बढ़ा दो, तो बाई बराबर चार कहाँ है, एक दो तीन चार, यहाँ यहाँ इसका ग्राफ किसके समांतर होगा, तो एक्स अक्ष के समांतर, बराबर है तो गाढ़ा लाइन से पड़ेगा, ऐसे खींचे। किसका ग्राफ हो गया, तो ये बाई बराबर, बाई बराबर चार का ग्राफ हो गया। लो तो ये दोनों समीकरण का ग्राफ बना ले। अब क्या करना ना, आंसर देना, तो आंसर कैसे दे, तो आंसर देने के लिए देखो नियम बताते, ये करना ना वन, वन एक्स बराबर वन, एक्स बराबर वन यहाँ पे हाथ रख दिए, रख दिए। अब देखो इस ग्राफ का कलर इधर होगा या इधर होगा पता नहीं, तो इसके लिए क्या ना यहाँ ले जाओ। देखो करा मुंह किधर है, एक्स तरफ, मतलब करा एक्स का मान वन से बड़ा होना चाहिए, तो वन से बड़ा एक्स का मान किधर होगा, इधर होगा। तो इसको ऐसे एरो दे के छोड़ दो, एरो देखो क्या कर दो, छोड़ दो, छोड़ दिए। अब इधर इस पता हो गया इस लाइन का कलर इधर होगा। अब ये देखो ये करा ना बाई लेस देन फोर, मुंह किधर है चार तरफ, तो मतलब बाई का मान छोटा होना चाहिए किससे, चार से। तो बताओ बाई का मान, बाई यहाँ है तो चार से छोटा किधर होगा, उधर या नीचे, इधर छोटा होगा क्योंकि चार के बाद तीन दो एक आएगा, तो इधर छोटा होगा, इधर क्या होगा, बड़ा होगा। तो ये वाला का लाइन का कलर ए साइड होगा, ए साइड होगा। अब बताइए इस लाइन का कलर और इस लाइन का कलर किधर मिलेगा, इस ग्राफ का कलर इधर जा रहा है तो इस ग्राफ का कलर इधर जा रहा है, तो कहाँ मैच कर रहा है, इतने दूर मैच कर रहा है, तो इतना दूर मैच किया तो इतना ही कलर होगा, क्या इतना ही कलर होगा। लो ऐसे, तो ये वाला ऐसे इस लाइन के लिए इधर। तो देखो दोनों ग्राफ का कलर कहाँ मैच किया, इतने दूर किया, इधर मैच किया, इधर इस लाइन का ग्राफ आ रहा है तो इसका नहीं, इधर इसका आ रहा है तो इसका नहीं, जहां दोनों मैच करेगा जितना दूर उतना ही कलर करते हैं। ये हो गया आंसर। इस प्रकार से हम लोग का इसका ग्राफ कलर करते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर दूसरा समझाते फिर से रिपीट करते हैं। इसका देखो, इसका भी करा है ग्राफ से हल करो, तो इसका सबसे पहले क्या लिखना पड़ेगा हम लोग को, संगत समीकरण लिखना पड़ेगा। क्या लिखना,
तो इसका संगत समीकरण लिख दो। तो संगत समीकरण क्या हो जाएगा, x बराबर में पाँच, फिर y बराबर में दो लिख दिए। अब इसके लिए भी हम लोग क्या ना टेबल तो बनेगा नहीं, डायरेक्ट ग्राफ खींच दो। अब ग्राफ खींच देते हैं, देखो ये आपका x x, x dash, x और बाई एक्सिस और ये बाई डैश। यहाँ जानते हैं एक दो तीन चार पाँच होगा, एक दो तीन चार पाँच, minus one minus two minus one minus two ए एक्स बराबर पाँच, तो एक दो तीन चार पाँच, इसका ग्राफ किसके समांतर होगा, तो बाई अक्ष के समांतर होगा। बराबर का चिन्ह है तो गाढ़ा लाइन से खींच देंगे इसको ग्राफ को, और एक ग्राफ लिख दो किसका ग्राफ है, तो एक्स बराबर पाँच का है। फिर बाई बराबर दो, बाई बराबर तो एक और दो यहाँ, तो इसका ग्राफ कैसा होगा, एक्स अक्ष के समांतर, लेकिन बराबर है तो गाढ़ा लाइन से खींचेंगे, तो गाढ़ा लाइन से खींच दिए, खींच दिए। ये किसका ग्राफ है, तो बोल दो बाई बराबर दो का ग्राफ है। अब ये दोनों को कलर करना है, ये दोनों ग्राफ को, तो अब कलर क्या होगा, पहले इस ग्राफ का कलर करते हैं। अब इस ग्राफ का कलर ए साइड होगा या ए साइड होगा, उसको पता करने के लिए पाँच के बाद हाथ रख दिए और यहाँ चल दो। ये देखो करा है एक्स का मान पाँच से बड़ा होना चाहिए, तो पाँच से बड़ा एक्स का मान किधर होगा, इधर होगा, तो इसको खाली एरो दे के छोड़ दो, मतलब पता हो गया कि इस ग्राफ का कलर ए साइड होगा, हो गया। फिर इस ग्राफ के लिए आ जाओ, यहाँ पे बाई, बाई बराबर दो पे हाथ रख दिया, हाथ रख दिया। अब कलर उधर होगा कि नीचे पता नहीं। हाँ देखो बाई तरफ मुँह कैले है, मतलब दो से बड़ा होना चाहिए बाई का मान। बोलो बाई का मान दो से बड़ा क्या होगा, ऊपर कि नीचे, ऊपर होगा, ऊपर होगा। ध्यान से समझे तो आसानी से समझ सकते, क्योंकि आपको आसान मेथड से समझा रहे हैं। तो कलर ऊपर होगा। देखो अब इस ग्राफ, ये दोनों ग्राफ में दोनों इसका ए, इस, इस ग्राफ का एरो, इस ग्राफ का एरो कहाँ मैच कर रहा है बताओ, यहाँ मैच कर रहा है। इस ग्राफ कलर इधर इधर एजा दोनों मैच करेगा, इधर इधर मैच करेगा क्या, नहीं। तो जितना दूर मैच करेगा वही आपका क्या हो जाता है, कलर हो जाता है। यही आपका आंसर कहलाता है। इस प्रकार से हम लोग कलर कर देते हैं जी। लो आंसर मिल गया दूसरा। अब समझते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग तीसरा, तो इसको नोट करते फिर देखते हैं क्या थर्ड।
देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री ये दिया, इसको कहा जा रहा है सॉल्व कीजिए। तो इसको सॉल्व करें कैसे, तो इसके लिए भी क्या ना हम लोग को आलेख विधि से हल करना था। पहले आप हम लोग को क्या लिखना पड़ेगा, संगत समीकरण। इसका संगत समीकरण लिखेंगे तभी ग्राफ बना सकते, जानते हैं। तो लिख दो एक्स प्लस में टू बाई बराबर बीस, इसका लिख दो थ्री एक्स प्लस बाई बराबर क्या पंद्रह लिख दिए। अब इसका ग्राफ बनाना तो हम लोग को क्या बनाना पड़ेगा, टेबल। अब बोलेंगे क्यों सर अभी अभी तो क्वेश्चन में टेबल आप नहीं बनाए, वहाँ सिंगल वेरिएबल था, यहाँ क्या वेरिएबल है, डबल वेरिएबल है। देखो एक्स और वाई दोनों साथ में, इसलिए टेबल बनेगा। एक्स और वाई टेबल बनाने का रूल है, एक बार एक्स का मान जीरो रख दो तो जीरो रखेंगे तो वाई का मान क्या आएगा दस। एक बार वाई का मान जीरो रख दो तो वाई का मान जीरो रख दें तो एक्स बराबर डायरेक्ट क्या हो जाएगा बीस। लो ऐसे रखते हैं। फिर यहाँ भी टेबल बनाना हो तो यही रूल अपनाते हैं, एक्स और वाई, एक्स का मान एक बार जीरो रख दो तो जीरो रखेंगे तो जीरो हो जाएगा, बाई बार डायरेक्ट मिल गया पंद्रह। अब बाई का मान जीरो रख दो तो बाई का मान जीरो रख दे जीरो हो जाएगा, पाँच या पंद्रह पाँच आ जाएगा, राइट। लो ग्राफ बन गया इस समीकरण का भी इस समीकरण का। तो यहाँ पे खींच दीजिए आप ग्राफ, टेबल, टेबल बना लिए तो ग्राफ खींच दो, ए एक्स डैश और एक्स बाई और ए बाई डैश जानते हैं। फिर अब यहाँ पे पाँच के अंतराल है तो पाँच के अंतराल ले लो, पाँच दस पंद्रह बीस, पाँच दस पंद्रह बीस, पाँच दस पंद्रह माइनस पाँच माइनस, इस तरह से पाँच पाँच के अंतर ले लिए। करा एक्स जीरो बाई दस, एक्स जीरो यहाँ तो और ए एक दो पाँच दस पंद्रह दस दस हाँ, दस यहाँ पे मैच करेगा, लिख दो जीरो और दस। फिर एक्स बीस बाई कितना जीरो, तो पाँच दस पंद्रह बीस यहाँ पे, तो इसको लिख दो क्या ना बीस जीरो। ये दोनों पॉइंट को क्या कह ले हम लोग मिला लो। अब ये दोनों पॉइंट को मिला लेते, अब बराबर है तो गाढ़ा लाइन से मिलाएंगे और आगे तक खींच दो और इसको भी आगे तक खींच दो, आप स्केल से खींच लेंगे। और x प्लस टू बाई बराबर में बीस, तो इस समीकरण का एक ग्राफ खींच दिए। अब ये समीकरण एक्स जीरो बाई पंद्रह, एक्स जीरो बाई पंद्रह यहाँ होगा तो यहाँ लिख दो जीरो और पंद्रह, फिर एक्स पाँच बाई जीरो, एक्स पाँच पाँच जा, तो लिख दो पाँच और जीरो। अब ये दोनों पॉइंट को मिला लो, बराबर का चिन्ह है तो बोल्ट लाइन से आगे तक खींच दो, आगे तक, इसको भी आगे तक खींच दो, खींच दिए। समीकरण लिख दो किसका है जी, तो ये समीकरण आपका है एक्स और थ्री एक्स प्लस में बाई बराबर पंद्रह का है, और ये समीकरण का ग्राफ, एक ग्राफ पे समीकरण लिख देंगे, लिख दिए। अब कलर क्या लो, अब कलर पहले इस ग्राफ का कलर करते, इधर इसका ग्राफ कलर कैसे करेंगे, तो इस पे हाथ रखो, एक सच पे हाथ रखो और क्या करना बीस से बड़ा होना चाहिए किसका, एक्स और वाई का मान। तब बता एक्स का मान और वाई का मान बीस से बड़ा किधर मिलेगा, इधर ऊपर मिलेगा, राइट ए साइड, तो इसका कलर इधर होगा।
पता हो गया कि इस ग्राफ का कलर ए साइड होगा, राइट, ए साइड, ए साइड होगा। अब इस ग्राफ का कलर किधर होगा, ए साइड या ए साइड, पता करो। अब पंद्रह से करा है एक्स और वाई का मान छोटा, तो पंद्रह से छोटे एक्स का मान वाई का मान किधर नीचे, और एक्स का भी मान इधर पंद्रह, इधर तो पंद्रह से बड़ा मिलेगा, इधर पंद्रह छोटा। इस ग्राफ का कलर ए साइड होगा, देखो ए साइड। अब देखो बताओ कि इस ग्राफ का और इस ग्राफ का दोनों ग्राफ कहाँ मैच कर रहा है, तो यहाँ मैच कर रहा है, राइट, इतना दूर मैच कर रहा है। तो आप इसको इस तरीके से कलर कह लो, एक कलर कह लेते कलर, और इस ग्राफ के लिए ऐसे कलर कह लो, इस ग्राफ के लिए, इस ग्राफ के लिए आप इस तरीके से कलर कह लो। तो और ये हो गया कलर, राइट। इस तरीके से आंसर हम लोग दे देते हैं, राइट। लो दोनों मैच इतना दूर किया, इतना ही आंसर होगा। तो इस प्रकार अब क्वेश्चन नंबर हम लोग समझते हैं फोर, तो इसको नोट करो, देखते हैं फोर। तो हम लोग समझ चुके हैं, समझ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर फोर, अब इसका ग्राफ बनाना, ये भी कितने समीकरण है, दो समीकरण है। तो इसका भी ग्राफ बनाने के लिए हम लोग को क्या लिखना पड़ेगा, संगत समीकरण। तो इसका संगत समीकरण क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई बराबर सिक्स, यहाँ पे क्या हो जाएगा टू एक्स माइनस बराबर जीरो लिख दिए। अब इसका ग्राफ बनाना था, टेबल बना लो जी, टेबल बना लिए। और ये हो गया एक्स बाई, एक्स का मान जीरो, जीरो रखेंगे तो बाई का मान सिक्स मिलेगा। अब कि बाई का मान जीरो रख दो तो एक्स का मान क्या मिलेगा, सिक्स, ठीक है। और यहाँ पे भी टेबल बना लो, और ये एक्स और बाई, एक्स का मान जीरो रखो तो जीरो रखेंगे तो बाई का मान क्या आ जाएगा, जीरो ही आएगा। फिर एक्स का मान एक रख दो, एक रखेंगे दो तो बाई का मान दो आ जाएगा, राइट। अब बना ले, टेबल बना ले। अब क्या करो, ग्राफ खींच दो, तो ग्राफ खींच दो, X axis Y axis X dash Y dash, और अब एक दो तीन चार माइनस एक दो तीन चार और पाँच छः तक है नहीं, और यहाँ भी पाँच छः तक, minus one minus two minus one minus two, ये आपका क्या ना जीरो है। अब देखो एक्स जीरो बाई सिक्स, तो एक दो तीन चार पाँच छः यहाँ पे, तो इसको लिख दो जीरो और सिक्स। फिर X six by zero, X six, तो एक दो तीन चार पाँच छः यहाँ पे, तो इसको भी लिख देंगे zero six zero six zero. अब ये दोनों पॉइंट को मिला दो, कैसे मिलाएंगे, बराबर है क्या, बराबर का चिन्ह नहीं है तो आपको डॉट डॉट लाइन से मिलाना पड़ेगा, राइट। और आगे तक खींच दो और इसको भी आगे तक खींच देंगे। इसका कलर कर, इसका समीकरण लिख दो, एक्स प्लस वाई बराबर, इधर लिख देते हैं एक्स प्लस वाई बराबर किसका है, सिक्स समीकरण का ग्राफ है। तो ये समीकरण का ग्राफ बना लिए। अब ये समीकरण ग्राफ बनाओ, एक्स बराबर जीरो वाई बराबर जीरो, यहाँ पे फिर एक्स बराबर वन वाई बराबर वन, तो एक्स बराबर वन वाई बराबर वन, तो एक्स बराबर वन वन यहाँ, वाई बराबर टू टू यहाँ मैच करेगा। तो ये दोनों पॉइंट को मिला दो, कैसे मिला है, बराबर का चिन्ह नहीं तो डॉट डॉट से मिलेगा, तो आगे तक खींच दो, हाँ आगे तक, इसको भी आगे तक खींच दो। ये किसका ग्राफ बन गया, तो टू एक्स माइनस वाई बराबर जीरो का। अब ये दोनों ग्राफ को क्या करना, हम लोग को कलर करना। अब कलर कैसे करें, ध्यान दो, पहले इस ग्राफ का कलर करते, ग्राफ का कलर इधर होगा या इधर होगा पता नहीं, तो यहाँ पे हाथ रख ले रहो। अब देखो करा एक्स और वाई का मान छः से बड़ा होना चाहिए, छः से बड़ा किधर होगा, एक्स का मान उधर होगा, वाई का भी मान छः से बड़ा उधर होगा, तो इस ग्राफ का कलर ए साइड होगा। तो इस तरह से एरो दे के छोड़ दिए, मतलब पता चला इस ग्राफ का कलर इधर होगा। अब ये ग्राफ आ जाओ, इस ग्राफ का कलर किधर होगा, इधर या इधर। अब इसको पता कैसे करें, यहाँ आ जाओ। अब देखो x निगेटिव है, निगेटिव वाला को तो छिपा लो, छिपा ले। अब क्या करा, जीरो से बड़ा होना चाहिए, किसका मान x, जो निगेटिव आ जाए तब निगेटिव वाला को छिपा लेते हैं, पॉजिटिव वाला देखते हैं, x पॉजिटिव है तो जीरो से बड़ा होना चाहिए x का मान। बताओ जीरो से बड़ा x का मान किधर होगा, इधर होगा, मतलब इस ग्राफ का कलर ए साइड होगा। अब बताओ इस ग्राफ का कलर इधर हो रहा है, इस ग्राफ का कलर इधर हो रहा है, दोनों मैच कहाँ कर रहा है, तो दोनों मैच यहाँ कर रहा है, तो इतने दूर ही कलर होगा, जितना दूर मैच कर रहा वही आपका क्या हो जाएगा, कलर हो जाएगा। तो इस ग्राफ के लिए ऐसे कलर कर दो, तो दोनों इतने दूर मिल रहा, अब जितना दूर दोनों मिलेगा वही आपका क्या हो जाता है, आंसर हो जाता है जी। लो तो ये आंसर हो गया इस प्रकार से। अब हम लोग समझें क्वेश्चन नंबर पाँच, इसको नोट करो, फिर देखते हैं पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच देखो, कह रहा है इसको सॉल्व करने के लिए। अब इसको सॉल्व कैसे करें, अभी अब तीन समीकरण चार समीकरण आ गया, तो इसको सॉल्व, तो इसको भी सॉल्व करना आसान है। सबसे पहले सबका लिख दीजिए संगत समीकरण, तो इसका संगत समीकरण क्या आ जाएगा, टू एक्स प्लस वाई और ना यहाँ पे और ग्रेटर माइनस में थ्री बराबर जीरो, तो ये मिल जाएगा टू एक्स प्लस वाई बराबर क्या थ्री। हाँ आप यहाँ भी बोल सकते थे two x plus y greater than equal to three. इसका संगत समीकरण लिख दो, पहले x minus two y less than equal, इधर ले जाएंगे माइनस वन, इसका संगत समीकरण क्या हो जाएगा एक्स माइनस टू वाई बराबर माइनस वन। इसका संगत समीकरण लिखने की जरूरत नहीं है, ये आपको बताएंगे इसका मतलब क्या होता है। x मतलब x का वैल्यू जीरो से बड़ा होना चाहिए, y का वैल्यू भी जीरो से बड़ा होना चाहिए। इसका मतलब केवल फर्स्ट घर में कलर करना होता है। लो अब इसका कलर संगत समीकरण लिखने के बाद टेबल बनाना पड़ेगा, टेबल बना लो और एक्स है और वाई, एक्स का मान जीरो रखो तो जीरो रखेंगे तो क्या हो जाएगा जीरो, तो वाई का मान डायरेक्ट मिलेगा तीन। अब वाई का मान जीरो रख दो तो एक्स का मान क्या मिल जाएगा तीन बटा दो, वो कैसे जीरो हो गया तो दो नीचे चला आएगा।
यहाँ भी टेबल बनाना है तो जस्ट टेबल बना लो ऐसे, और ए लिख दो एक्स और बाई, एक्स का मान जीरो तो जीरो रखेंगे तो बाई का मान क्या मिलेगा, एक बटा दो। अगर बाई का मान जीरो रखते हो तो एक्स का मान माइनस वन, ये आ गया, टेबल बन गया। अब टेबल बनाने के बाद जस्ट इसके नीचे ग्राफ खींच दो और ये आपका क्या ना ग्राफ खींच देते हैं, और ये एक्स डैश है और ये आपका एक्स और ये आपका बाई डैश और ये आपका बाई खींच दिए। और अब क्या करो ना, इसको कलर कर दो। देखो एक्स जीरो बाई तीन, पहले लिख दो एक दो तीन माइनस एक दो तीन चार और एक माइनस एक माइनस दो माइनस एक माइनस दो, ऐसे एक्स जीरो बाई तीन तो एक दो तीन यहाँ, तो इसको लिख दो जीरो और तीन। एक्स तीन बटा दो बाई का मान तीन बटा दो मतलब क्या, zero point five, sorry one point five, तीन बटा दो मतलब one point five, one point five मतलब एक यहाँ है तो और वन पॉइंट फाइव यहाँ होगा, तो जीरो एक्स का मान वन पॉइंट फाइव यहाँ और जीरो का मान, तो इसको यहाँ मैच करेगा तो इसको लिख दो और वन पॉइंट फाइव जीरो। अब ये दोनों पॉइंट को मिला दो, तो ये दोनों पॉइंट मिलाएंगे, बराबर का चिन्ह है तो अब बोल्ट लाइन से मिला दो, मिला दी और आगे तक खींच दो, खींच दिए, इसको भी आगे तक खींच दो। समीकरण लिख दो, किसका समीकरण है, टू एक्स प्लस वाई बराबर थ्री का, हम्म, हो गया। अब इसका खिलर दो, एक्स बराबर जीरो वाई बराबर हाफ, हाफ मतलब अब वन बाई टू मतलब zero point five, zero point यहाँ जीरो है, ये हाफ है, एजा एजा होगा, एजा एजा, तो इसको लिख दो यहाँ पे क्या, अ, जीरो जीरो और एक बटा दो लिख दिए ए जी पॉइंट। फिर करा एक्स का मान माइनस वन बाई का मान, एक्स का मान माइनस वन एजा, तो इसको लिख देंगे यहाँ पे तो माइनस वन और जीरो। अब ये दोनों पॉइंट को मिला लो, अब किससे बराबर का चिन्ह है तो गाढ़ा लाइन से आगे तक खींच दो, इसको भी आगे तक खींच दो, इसका समीकरण का नाम लिख दो, तो समीकरण का क्या नाम लिख दे, और x माइनस में टू बाई बराबर वन, ये समीकरण का ग्राफ है, लिख दिए, लिख दिए। अब क्या करो ना, कलर कर दो इस ग्राफ, इस लाइन का और इस लाइन का। इसका मतलब केवल x मान पॉजिटिव, x का मान पॉजिटिव किधर मिलेगा, इधर, y का मान पॉजिटिव, y का मान पॉजिटिव किधर मिलेगा, इधर। तो x और पॉजिटिव दोनों पॉजिटिव किस घर में होता है, फर्स्ट घर में होता है। तो इसका कलर मतलब ये जो कलर करना समीकरण का हाई ग्राफ का आंसर जो देना है केवल किस घर में देना, फर्स्ट घर में देना है। इसका मतलब ये होता है सेकेंड घर, थर्ड घर, फोर्थ घर में मान होगा भी तो इसका आंसर नहीं देंगे। कलर केवल किस घर में करना, फर्स्ट घर में, इसका मतलब समझ गए।
अब देखो इधर इसका कलर करो, इसका कलर इधर हुआ कि इधर, वो देखने के लिए यहाँ देखो एक्स और वाई का मान क्या होना चाहिए, तीन से बड़ा, तीन से बड़ा किधर, बाई एक्स का वाई का मान इधर होगा, इधर होगा तो इसका कलर इधर होगा। लो तो पता हो गया कि इस ग्राफ का कलर इधर होगा। अब इस ग्राफ का देखो कलर किधर होगा, इधर या इधर, तो इसको पता करने के लिए यहाँ पे जाओ, एक्स बाई निगेटिव है, बाई को छिपा लो। अब देखो माइनस वन से क्या होना चाहिए, छोटा, किसका, एक्स का मान, तो माइनस वन तेजा, माइनस वन से छोटा एक्स का मान किधर होगा, इधर होगा, इधर होगा, इधर होगा। अब देखो दोनों ग्राफ कहाँ मैच कर गया, दोनों ग्राफ यहाँ मैच कर रहा, दोनों ग्राफ कहाँ मैच कर रहा, यहाँ मैच कर रहा, तो इतने दूर मैच कलर करेंगे। इधर भी कलर मैच कर रहा, लेकिन ये किस घर में आ गया, सेकेंड घर में, बोल रहा है किसमें, फर्स्ट घर में, तो इसका कलर यहाँ से होगा, राइट, यहाँ से, और इधर नहीं होगा, यहाँ से होगा, ऐसे ऐसे, और इसका कलर ऐसे होगा, ऐसे, यहीं तक। आगे भी हो सकता था लेकिन यहाँ पे बोल चुका कंडीशन, इसलिए इतने दूर होगा कलर। ये हो गया क्वेश्चन नंबर आपका क्या, पाँच। इस प्रकार से बनाते। अब हम लोग समझते क्वेश्चन नंबर छः, तो इसको नोट करते फिर देखते हैं छः। तो क्वेश्चन नंबर देखिए सिक्स, इसका कहा जा रहा है संगत समीकरण लिखे। तो इसका संगत समीकरण कैसे लिखे, तो वही हम लोग का रूल ना, इसका ग्राफ बनाना है तो संगत समीकरण पहले लिख दो, ग्राफ विधि से हल करना। तो इसका संगत समीकरण जानते हैं क्या होता है, four x plus three y बराबर बारह, इसको भी लिख दो फोर एक्स माइनस में फाइव वाई बराबर माइनस बीस। अब इसका ग्राफ खींचना तो जस्ट इसके नीचे क्या बना लीजिए, टेबल, टेबल बना लो एक्स और वाई, यहाँ भी टेबल बना लो आप, टेबल बना लिए। ये हो गया एक्स और वाई, एक्स का मान अगर जीरो रख दे तो जीरो रखेंगे तो जीरो या चार तिया बारह, चार आएगा। अगर बाई का मान जीरो रख दो तो बाई का मान जीरो तो क्या हो जाएगा, चार तिया बारह, तीन आएगा, राइट, हो गया। यहाँ देखो एक्स का मान अगर जीरो रख दो तो जीरो ही होगा, चार पचे बीस तो चार आएगा। अगर बाई का मान जीरो रख दो तो जीरो रखेंगे तो चार पचे बीस माइनस में पाँच आ जाएगा। लो हम लोग टेबल बना लिए, टेबल बना लिए तब क्या कर दीजिए, ग्राफ खींच दीजिए। अब ग्राफ खींच देते हैं तो देखो आपका ग्राफ, तो ये आपका बाई एक्सिस और एक्स डैश और एक्स बाई डैश। अब ये मूल बिंदु एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये माइनस एक माइनस दो माइनस तीन, माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार माइनस पाँच, इस तरह से ये हो गया हम लोग का पॉइंट।
अब बिंदु रख दो एक्स जीरो बाई चार, एक्स जीरो एक दो तीन चार एजा पे होगा, तो इसको लिख दो जीरो और चार। फिर एक्स तीन बाई जीरो, एक्स तीन बाई जीरो, तो एक्स तीन, तो एक दो तीन एजा पे, तो इसको लिख देंगे जीरो तीन तीन जीरो, तो ये दोनों बिंदु को मिला लो, बराबर का चिन्ह है तो बोल्ट लाइन से, तो बोल्ट लाइन से आगे तक खींच दो, इसको भी आगे तक खींच दो। इस समीकरण लिख दो, किसका है जी, four x plus three by बारह समी बारह इक्वल टू बारह का, इस समीकरण का ग्राफ है, खींच दिए। अब ये देखो एक्स जीरो बाई चार, एक्स जीरो बाई चार, बाई चार मतलब यहीं पे राइट, यही बिंदु होगा, यही बिंदु। फिर एक्स माइनस पाँच बाई जीरो, एक्स माइनस पाँच, तो एक दो तीन चार पाँच ए जा पे, तो लिख दो माइनस पाँच जीरो। अब ये दोनों बिंदु को मिला लो, किससे, बराबर का चिन्ह है तो बोल्ट लाइन से, और आगे तक खींच दो, और इसको भी आगे तक खींच दो, खींच दिए। समीकरण लिख सकते हैं इसका किस क्या, four x minus five y बराबर माइनस बीस, एक ग्राफ खींच, ग्राफ खींचा गया। अब क्या करना है, कलर करना। अब कलर कैसे करें, तो इसका कलर करने के लिए हम लोग को पहला इस ग्राफ का कलर कह लो। अब इसका कलर इधर होगा कि इधर होगा पता नहीं, आज एक्स भी पॉजिटिव है वाई भी पॉजिटिव था, मतलब आपका किसी को छिपाने की जरूरत नहीं है। करा बारह से बड़ा होना चाहिए, किसका मान, एक्स का मान और वाई का मान, पता बारह से बड़ा किधर मिलेगा, इधर, इधर वाई का मान मिलेगा तो इधर कलर होगा, इधर कलर, तो पता हो गया कि इस ग्राफ का कलर किधर होगा, इधर। अब इस ग्राफ का देखो कलर इस साइड होगा कि इस साइड, यहाँ देखो एक्स निगेटिव हो गया तो सॉरी बाई निगेटिव, तो बाई को छिपा लो, निगेटिव वाला पार्ट को छिपा लेते हैं, पॉजिटिव वाला को रहने देते हैं, देखो छिपा लो। अब करा माइनस बीस से क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, किसका मान, एक्स का मान, तो एक्स का मान माइनस बीस से बड़ा, तो एक्स का मान माइनस बीस से बड़ा, तो एक्स का मान माइनस बीस, यहाँ एक्स के पास बीस से बड़ा किधर होगा, इधर, इधर माइनस बीस से बड़ा होगा एक्स का मान, तो इस ग्राफ का कलर ए साइड होगा, हाँ ए साइड। अब देखो दोनों का मैच कहाँ कर रहा है, इस ग्राफ का कलर यहाँ मैच कर रहा है, इस ग्राफ का भी दोनों यहाँ, तो इस ग्राफ का कलर यहाँ मैच करेगा, तो यही आंसर देंगे, राइट, इस तरीके से, ऐसे और ऐसे ऐसे दे दिए। अब इसको इस तरह से मिला दो, तो आ, मिला दिए, देखो यही हो गया आपका क्या आंसर, ये हाँ आंसर हो गया। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर हम लोग सिक्स तक कंप्लीट। अब सेवन एट नाइन टेन आप लोग खुद से बनाओ। अगले क्लास में हम लोग मिलते हैं। आज क्लास से तक थैंक यू स्टूडेंट, शुक्रिया, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye students.